उज्जैन तराना के विधायक महेश परमार ने कहा कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार भले ही हमें फांसी पर चढ़ा दे पर लड़ाई जारी रहेगी।
यह काला कानून किसानों के लिए नुकसानदायक है और हम किसानों की लड़ाई के लिए फांसी पर चढ़ने को तैयार है और हमारी लड़ाई निरंतर आगे भी जारी रहेगी, लड़ाई को लड़ेंगे। वहीं कांग्रेस के जिला अध्यक्ष कमल पटेल ने भी कहा कि हम राज्य सरकार और केंद्र सरकार किसानों की हितैषी सरकार नहीं, किसानों को मजदूरों को परेशान करने वाली सरकार है और हम किसान मजदूर की मांगों को, समस्याओं को उठाते रहेंगे। उज्जैन से वीरेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।
आज का जो धरना विरोध है किन किन विषयों को लेकर दिया जाएगा और किस प्रकार से क्या रहेगा?
आज मध्यप्रदेश में हमारे मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी, वर्तमान अध्यक्ष कमलनाथ जी के निर्देश अनुसार जो हमारे किसान भाइयों के साथ में ये केंद्र की सरकार जो काले बिल लेके आई है, जो हमारे किसानों के कंठ पर तलवार घुमाने की बात कर रहे हैं, इस पे हम कांग्रेस पार्टी समर्थन करते हैं और सब किसानों के साथ पर रोड पे आए हैं और आज चक्का जाम करेंगे। इसके बाद भी सरकार, ये गूंगी बेरी सरकार नहीं सुनेगी तो हमारे प्रदेश अध्यक्ष जो भी निर्देश देगा उसके बाद में आगे कदम बढ़ाएंगे।
धरना था किन विषयों को लेकर दिया गया था, किस प्रकार से क्या रहा?
आप देख रहे हैं पिछले लगभग 50 दिनों से सिंधु बॉर्डर दिल्ली में हमारे किसान भाई 50 दिनों से धरना देकर बैठे हैं। पूरे देश के किसान, प्रदेश देश की गूंगी बहरी नरेंद्र मोदी की सरकार ने जो तीनों काले कानून, किसान विरोधी कानून, ना तो राज्यसभा और ना लोकसभा में बिना चर्चा किए पारित कर दिए, उन काले कानून के खिलाफ हमने उज्जैन मक्सी स्टेट हाईवे के ऊपर 2 घंटे का यहाँ चक्का जाम किया और महामहिम राष्ट्रपति महोदय और राज्यपाल महोदय के नाम तराना एसडीएम को ज्ञापन दिया। और हमारी मांग है देश की और प्रदेश की गूंगी बहरी सरकार से कि तत्काल ये किसान विरोधी तीनों काले कानून वापस लिए जाएं, या हम आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। और आने वाले 18 जनवरी को हमारे विधानसभा क्षेत्र तराना से हमारे ब्लॉक कांग्रेस तराना, माकड़ोन, कायथा और हमारे युवक कांग्रेस, NSI, Sevadal, महिला कांग्रेस, अल्पसंख्यक कांग्रेस, सभी एक एक किसानों का कलेक्टर कार्यालय का ट्रैक्टर के द्वारा घेराव करेंगे। आज हमने चेतावनी भाइयों के जो तीनों काले कानून मोदी सरकार ने पारित किया उसको तत्काल रद्द किया जाए। बढ़ती हुई महंगाई आप देख रहे हैं, डीजल, पेट्रोल, गैस, आज जन उपयोगी जो हमारे घर में जो चीज़ें उपयोग होती है उसके भाव, सोयाबीन के मीठे के तेल के भाव 50 रुपये बढ़ जाते हैं। एक भी भारतीय जनता पार्टी का नेता, एक भी जिम्मेदार देश के प्रधानमंत्री जी हो, मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री जी हो, या इनके केंद्रीय मंत्री हो, इनके सांसद हो, इनके विधायक हो, या इनके जितने पदाधिकारी हो, एक भी सामने आके जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। सिर्फ झूठ बोलते हैं, जनता को बरगलाते हैं, आपस में लड़ाने का काम करते हैं और किसानों को गला काटने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार और देश के प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। अपने उद्योगपति मित्र अडानी और अंबानी को किसानों को बंधुआ मजदूर बनाना चाहते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी और हम सब लोग किसान भाइयों की लड़ाई पुरजोर तरीके से लड़ेंगे और अडानी अंबानी के मंसूबे पूरे नहीं हो देंगे। और नरेंद्र मोदी जी आंख से अंधे और कान से बहरे हो गए तो उनको जगाने का काम कांग्रेस पार्टी और हम किसान लोग करेंगे। और इन काले कानून के खिलाफ जब तक केंद्र सरकार इन काले कानूनों को वापस नहीं लेती, चाहे हमें हमारी जान भी देना पड़े, हमारे शरीर की एक एक बूंद किसान भाइयों के लिए समर्पित है, कहीं हमें जेल जाना पड़े या सरकार हमें फांसी में भी चढ़ा दे, तो हम हमारी लड़ाई जारी रखें।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।